स्वयं को सिद्ध करने के लिए एक निश्चय ही काफी है, परंतु इस तरह के निश्चय का अवसर जीवन में बार-बार नहीं आता है। लेकिन आज अवसर है, आपके लिए भी है, हमारे लिए भी है। जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा 2021 के रूप में हमने इस परीक्षा को लेकर के अपना निश्चय कर लिया है। अब आपके निश्चय की बारी है। इस निश्चय को हम सभी को अंजाम देना है, इसमें अपना श्रेष्ठ करना है, इसके प्रति अपनी पूरी चेष्टा और ईमानदारी भरा प्रयास करना है। आज हम सभी ने प्रण किया है और यह निश्चय किया है कि इस संबंधित वैकेंसीज को लेकर के जो हमारी जिम्मेदारियां होंगी, चाहे आपकी होंगी चाहे हमारी होगी, हम उसका पूर्ण निर्वाह करने की कोशिश करेंगे। संबंधित बैच को लेकर के जो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आपको एक वीडियो कल प्रोवाइड किया गया, उसमें बैच से संबंधित सभी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन को आपके सामने प्रॉपर प्रेजेंट किया गया। इस वैकेंसी की क्या टेक्निकलिटी है, क्या कॉन्सेप्ट है, किस प्रकार की बात, किस प्रकार की परिस्थितियां इसके साथ जनरेट हो सकती हैं, आवेदन का सिस्टम क्या है, क्या प्रारूप होगा, इन सबसे संबंधित सारी इंफॉर्मेशन आपको पब्लिक प्लेटफॉर्म पर मिला हुआ होगा। संस्थान अपनी जिम्मेदारियों का पूर्ण निर्वाह करने के लिए जिस प्रकार से जाना जाता है, जैसा कि उसने शिक्षा के क्षेत्र में इतने दिनों का कीर्तिमान स्थापित किया है, बहुत सारे विद्यालयों में जो कि प्रदेश स्तर के हैं, उनमें यहाँ से चयनित छात्र अपने अध्यापन का कार्य कर रहे हैं। इस सारी बातों के साक्षी हैं। हम सब उस कड़ी में काम कर रहे हैं और अपना सर्वश्रेष्ठ देने की कोशिश कर रहे हैं। हम अगर किसी भी प्लानिंग को अंजाम देने की बात करते हैं तो सबसे पहले उस पर प्रॉपर होमवर्क करते हैं, उसको लेकर के स्वयं को निश्चित करते हैं, तब जाकर के उन सारी गतिविधियों को आपके सामने प्रेजेंट करते हैं। आप सभी के तमाम सारे मैसेजेस, कॉल्स के से ही प्रेरित होकर के संस्थान ने इस बैच को आपके सामने प्रेजेंट किया है। आप सभी भी हमसे भरोसा रखते हैं, हम पर भरोसा दिखाते हैं, हमसे आशा करते हैं। इसका परिणाम ही है कि हम सभी आपके सामने इस तरह की बैचेस का आयोजन करते हैं और उसको सफलतापूर्वक सिद्ध करते हैं, उसको सफलतापूर्वक अंजाम देते हैं। यह हमारी खासियत है। जैसा कि यह वैकेंसी जो कि प्रदेश स्तर की एक बड़ी वैकेंसी इसके रूप में है, काफी सालों के बाद इस तरह के अवसर आपके समक्ष है। आप जानते हैं कि किस प्रकार से एडेड टीचर्स का चयन होता है, किस प्रकार से विषयों का कॉम्बिनेशन जनरेट किया जाता है। यहाँ पर आपके सामने एक बढ़िया अवसर है स्वयं को अध्यापक बनाने का, सहायक अध्यापक के रूप में या प्रधान अध्यापक के रूप में लगभग 1800 प्लस वैकेंसीज पदों के ऊपर आपका चयन कराया जाना है। तीन खंड में इस वैकेंसीज को क्लियर किया गया है, आपने देखा होगा। इसमें भाषा को पहली प्रायोरिटी दी गई है, जिसमें कि हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी है। सोशल साइंस के रूप में, जो सामाजिक अध्ययन के रूप में जो विषयों का कॉम्बिनेशन है उसका प्रोसेस दिया गया है। गणित और विज्ञान को भी यहाँ पर वरीयता दी गई है, उसके पदों के रूप में उसके विषयों के पदों का भी चयन कराया जाना है। यहाँ पर जिस भी कॉम्बिनेशन को आप फील करते हैं जिसमें आप एलिजिबल हैं, आप भाषा के रूप में जाना चाहें या आप सोशल के रूप में जाना चाहें या आप सम, विज्ञान और गणित के रूप में आए, जिस प्रकार की आपकी योग्यता है। ऐसा नहीं कि हम आना चाहें, आने चाहने का अर्थ नहीं होता है, आपकी योग्यता के आधार पर ही आपको सिलेक्शन लेना पड़ता है, सिलेक्शन सेलेक्ट करना पड़ता है जो ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं।
उसमें 50 नंबर की जो अनिवार्यता है, जो कॉमन सब्जेक्ट्स है, जैसे कि जीएस के रूप में आपको बताया गया है, जीके के रूप में बताया गया है, उसके साथ साथ आपके विषय की जो गंभीरता है वो सबसे मुख्य है। तो विषय की इसी गंभीरता को दूर करने के लिए, इसी गंभीरता को प्रॉपर वे में डिटेल्ड करने के लिए, समझाने के लिए मैं अपने गणित विषय के साथ आपके समक्ष हूँ। गणित विषय को लेकर के जैसा कि मैंने आपके सामने काफी समयों से अपने विषय को प्रेजेंट करते आया हूं, आप तमाम सारी वैकेंसीज में हमसे गणित पढ़ते रहे हैं, इसलिए मुझे उस बात को सिद्ध नहीं करना है कि मैं कैसे पढ़ाता हूं, किस प्रकार से आपके सामने चीजों को प्रेजेंट करता हूं। ये गतिविधियां आपके सामने हैं और आप भली भांति इन चीजों से परिचित हैं, लेकिन फिर भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम किस प्रकार से अपने कोर्स को आपके सामने प्रेजेंट करेंगे, अपने सब्जेक्ट्स को आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। इन सारी टेक्निकलिटीज को लेकर के आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। मैं आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि किस प्रकार से जो गणित विषय की टेक्निकलिटी है, जो कि कॉम्पिटिटिव स्तर पे हमको फेस करना है, हम यहाँ पर एकेडमिक को भूल करके कॉम्पिटिटिव स्तर पर अपने आप को रिलेट करेंगे। एकेडमिक और कंपटीशन में बहुत फर्क होता है, जमीन आसमान का अंतर होता है। एक बहुत अच्छा स्कॉलर जो एकेडमिक में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, कंपटीशन में आकर फेल हो जाता है। इसलिए फेल हो जाता है क्योंकि उसे कंपटीशन की जो टेक्निकलिटी होती है वो नहीं पता होती है। मैं मानता हूं कि उसे बहुत नॉलेज है, लेकिन जो कंपटीशन की रिक्वायरमेंट्स है, कंपटीशन के लिमिटेड टाइम में रिक्वायरमेंट्स है, वह पूरी नहीं कर पाता है। वह सभी प्रश्नों को आते हुए भी सही समय पे नहीं कर पाता है। और एक सबसे बड़ी चीज जो आपने यहाँ पर देखा होगा कि इस वैकेंसीज की जो डेट डिक्लेयर्ड है उसको लेकर के हमने लक्ष्य दो माह का निर्धारित किया है। हम दो महीने के अंदर ही उन सारी गतिविधियों को कंप्लीट करेंगे जो इस कोर्स को लेकर के रहेगी। तो जाहिर सी बात है, हमारा मुख्य उद्देश्य केवल लक्ष्य को क्लियर करना है। किसी भी हालत में आपको प्रॉपर स्टडी कराना है, इस तरह से कराना है कि आप इस परीक्षा को क्वालिफाई कर सको या क्वालिफाई करने के करीब आ सको। हम अपनी तरफ से पूरा निर्वाह करने की उस परिस्थिति को कोशिश करेंगे। आपसे भी हम उम्मीद करेंगे कि आप भी उन गतिविधियों में रह करके दिए गए दिशा निर्देशों का पालन करके आप पूरे पाठ्यक्रम के दौरान हमसे अच्छी तरह से जुड़ेंगे और अच्छी तरह से आप अपनी पढ़ाई को अंजाम दे पाएंगे। गणित विषय का जो भ्रम है, भले ही आप गणित के ही छात्र रहे हों, आपने ग्रेजुएशन में भी गणित पढ़ी हो, आपने ट्वेल्थ तक गणित पढ़ी हो, जो भी प्रक्रिया रही हो, आपने गणित किस स्तर तक की पढ़ाई की है, पढ़ी है, लेकिन गणित की टेक्निकलिटी, गणित को लेकर के कंफ्यूजन दिमाग में हमेशा भरा रहता है, हमेशा वो कंफ्यूजन बना रहता है, और खास करके कंपटीशन के दौरान। मैं आज के सेशन के दौरान उसी सारी टेक्निकलिटी पर डिस्कस करूंगा, क्योंकि जब भी आयोग कोई वैकेंसी प्रेषित करता है तो एक पाठ्यक्रम फिक्स देता है। जब भी हम लोग उस पाठ्यक्रम को पढ़ते हैं और समझते हैं और उनसे संबंधित पेपर का अवलोकन करते हैं, तो हमें यह एहसास होता है कि हमारे इस पढ़ने पढ़ाने की जो गतिविधि होती है वह उनके पाठ्यक्रम से पूरी तरह से डिस्टर्ब होती है।
अगर जब भी कभी कोई वैकेंसी आती है, हम सभी उनसे संबंधित कोई किताब लेकर के अगर पढ़ाई शुरू कर देते हैं, उनके सीक्वेंस को फॉलो करना शुरू कर देते हैं, जैसा कि उस दौरान हमको आयोग प्रदान करता है, और हम भी मानकर चलते हैं कि ऑथेंटिक होता है। लेकिन एक जो विशेषज्ञ होगा, वह विशेषज्ञ उस सीक्वेंस को कभी नहीं फील करेगा, ना फॉलो करेगा। जब भी मैं आपके सामने इस पाठ्यक्रम को प्रेजेंट करता हूं, तब मैं उनके ही सीक्वेंस को आपके सामने दिखाता हूं, लेकिन जब मैं पढ़ाता हूं तो मैं पढ़ाने के द्वारा अपना सीक्वेंस फील कराता हूं, अपने सीक्वेंस को आपके सामने प्रेजेंट करता हूं। मुझे पता है कि किस प्रकार से हमें उस गणित के सिस्टम को प्रेजेंट करना है, उस गणित को आपके जहन में, आपके नेचर में डालना है, क्योंकि यहां पर जिस परीक्षा को आप फेस करते हैं वहां पर आपको एक रिसर्च होल्डर नहीं बनना है, उस कंपटीशन को जो पर्टिकुलर कंपटीशन होता है उसको क्वालिफाई करना होता है। इन सारी अनियमितताओं को जो कि पाठ्यक्रम को लेकर के रहती है, परीक्षा में प्रेजेंट करने को लेकर के रहती है, मैं उसको अपने इस पूरे सेशन के दौरान आपके सामने डिटेल्ड करने की कोशिश करूंगा। मैं आपको सबसे पहले तो ये बता दूं, इस परीक्षा को लेकर के जो हमारी टेक्निकलिटी होगी, जिस प्रकार से हम लोग पढ़ने पढ़ाने का कार्यक्रम रखेंगे, पढ़ने पढ़ाने की गतिविधियों को ऊपर वर्क करेंगे, उसको लेकर के मैं सबसे पहले आपको डिटेल करना चाहूंगा। पूरे पाठ्यक्रम के दौरान जब भी आप हमसे जुड़े होंगे, सबसे पहली चीज तो मैं आपको ये बता दूं, यहां पर मैं एक इंफॉर्मेशन दे दूं, जुड़ने का मतलब दो प्रकार का होता है। एक होता है कि आप हमारी बैचेस में एडमिशन लेते हैं और हमारे रेगुलर छात्र होते हैं, वेबसाइट के छात्र होते हैं, और प्रॉपर हमारे साथ हर एक टर्म में लग करके हम एक प्रकार की आपके प्रति हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, आपके प्रति हमारी जवाबदेही बन जाती है, क्योंकि आप हमें उस समय फीस देते हैं और हमसे आप पढ़ाई करने का प्रोसेस हमारे साथ शुरू करते हैं, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी हम भी निभाने के प्रति पूरी तरह से तटस्थ होते हैं, किसी भी स्थिति में तटस्थ होते हैं। उस दौरान हम लोग जो प्रोवाइड करते हैं उसका प्रारूप मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो किसी कारणवश हमसे प्रॉपर वे में नहीं जुड़ पाते हैं, वेबसाइट के माध्यम से नहीं जुड़ पाते हैं। इन सारी चीजों को देखते हुए संस्थान ने मुफ्त एक फ्री एक टेलीग्राम ग्रुप आपको प्रोवाइड किया है, जो अभी भी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके सामने अवेलेबल होगा। आप वहां पर जाकर के उस टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। जुड़ करके संस्थान की संस्थान की जो जवाबदेही है इस बैच को लेकर के, जो टेक्निकलिटी है विषय की, कुछ इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेटिव वीडियोस, कुछ इंफॉर्मेटिव पीडीएफ आपको इसी टेलीग्राम ग्रुप पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहेंगे। तो आप अभी बिना देर किए हुए इस टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, जो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जो लोग जुड़ जाएंगे वेबसाइट के बैच में, उनके लिए मैं जानकारी दे दूं कि हमारा जो अप्रोच रहेगा, क्योंकि देखिए हमारे पास एक लिमिटेड टाइम पीरियड है। ग्यारह अप्रैल को अगर आपकी परीक्षा होती तो आप आज जोड़ सकते हैं। आज की डेट से और ग्यारह अप्रैल के बीच में कितना डिफरेंस है, बहुत ही मिनिमम डिफरेंस है। अगर हमें बहुत एफर्ट करना है तो हम किसी भी बात को ऐसा नहीं बोलेंगे कि हम यहां पर आज आपके सामने बोले और हम उसको पूरा ना कर पाए। इसलिए हम सीधा और क्लियर कट आपको बताने की कोशिश करेंगे कि हम रेगुलर लाइव और रिकॉर्डेड क्लास देंगे।
हम आपसे लाइव इंटरेक्ट करेंगे, हम आपको रिकॉर्डेड क्लास भी प्रोवाइड करेंगे, लेकिन यह किसी भी प्रकार से हम आपको सिद्ध नहीं करेंगे कि हम कोई दूसरे बैच का रिकॉर्डेड क्लास आपको प्रोवाइड करेंगे। हमारी जो भी रिकॉर्डेड क्लासेस रहेंगी वो फ्रेश रहेंगी और उसी समय तैयार की गई रहेंगी, केवल आपकी बैच से रिलेटेड रहेंगी, इसको मानकर चलिएगा। ये नहीं कि हम किसी अन्य बैच की रिकॉर्डेड क्लास को आपके सामने प्रेजेंट कर दें और हम लाइव आपसे डिस्कशन कर लें, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। समय की गंभीरता को देखते हुए लाइव का समय बचाने के लिए लाइव में डिस्कशन करूंगा अलग चीज है, लेकिन हम लोगों ने यहाँ पर दोनों कॉम्बिनेशन को आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करी है और ये हमारी रणनीति का पहला हिस्सा है कि हम रेगुलर लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस आपको प्रोवाइड करेंगे। पूरा कॉन्सेप्ट आप रिकॉर्डेड पढ़ेंगे बिना किसी डिस्टर्बेंस के, बिना किसी इंटरप्शन के। संपूर्ण प्रैक्टिस आप मेरे साथ लाइव करेंगे या किसी कॉन्सेप्ट को ऐसा जो कि आपके सामने मैं प्रेजेंट रह करके ही प्रॉपर प्रेजेंट कर सकूंगा, दिखा सकूंगा, उसको मैं आपके समक्ष लाइव ही प्रोवाइड करूंगा। इसके साथ साथ जो हमारा स्टडी मटेरियल रहेगा वो बड़ा ही ऑथेंटिक रहेगा, मैं आपको इस बात की श्योरिटी देता हूं। स्टडी मटेरियल में जो हमारी प्लानिंग रहती है, जब फाउंडेशन बैच कोई आता है तो उसको लेकर के तो हम बहुत सीरियस इस बात को लेकर के नहीं होते हैं समय की जो वहां पर टेक्निकलिटी है। यहाँ पर समय को लेकर के हम लोग यहाँ पर स्टडी मटेरियल पर ज्यादा फोकस्ड हैं। स्टडी मटेरियल में हमारी पूरी प्लानिंग है कि हम आपको हैंड रिटन नोट्स दें जो हम रेडी करवाएंगे और आपको प्रोवाइड करेंगे। आप उसको समराइज्ड वे में पढ़ सकते हैं जैसा कि आपको लाइव लेक्चर या रिकॉर्डेड लेक्चर में पढ़ाया जाएगा। दूसरी चीज क्लास प्रैक्टिस, जो आप क्योंकि एक टेक्निकल विषय पढ़ रहे हैं, मैथ विषय मान लीजिए पढ़ रहे हैं, तो मैथ विषय को लेकर के जो टेक्निकलिटी होती है उसको लेकर के आपको पूरी क्लास प्रैक्टिस यहाँ पर कंप्लीट, जैसे कि type wise, topic wise, chapter wise, इस प्रकार से आपको क्लास प्रैक्टिस प्रोवाइड की जाएगी, जिसका कंप्लीट कैलकुलेशन क्लास में ही कराया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ कुछ कंप्लीट प्रैक्टिस भी होती है जो संपूर्ण टाइप्स को कवर करती है, उसको हम लोग यहाँ पर पीडीएफ के फॉर्म में देंगे। सेल्फ प्रैक्टिस का मोड भी आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको किसी अतिरिक्त बुक को लेने की जरूरत नहीं होगी, इस बात को मानकर चलिएगा। जो भी यहाँ पर प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड किए जाएंगे वो ऑथेंटिक होंगे, वो वेल प्लान्ड होंगे, वो पूरी तरह से सही दिशा निर्देशन में तैयार किए गए होंगे, इसलिए आपको किसी अतिरिक्त किताब या प्रैक्टिस सेट को मार्केट से लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी इस पूरे लेक्चर को के दौरान, इस पूरे कॉम्बिनेशन के दौरान। हम लोग यहाँ पर कंबाइंड प्रैक्टिस सीट, जो मैंने कहा कि यहाँ पर कंप्लीट प्रैक्टिस सीट जो होगा एक टाइप वाइज होगा, दूसरा एक कंप्लीट होगा जो कंप्लीट कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट करेगा। साथ साथ टेस्ट होगा, टेस्ट भी दो प्रकार से ऑर्गेनाइज्ड होगा। एक पहला टेस्ट होगा जो टाइप वाइज होगा या कंप्लीट चैप्टर वाइज होगा। एक चैप्टर जैसे कोई भी टॉपिक एवरेज फिनिश होता है या किसी भी प्रकार का कोई टॉपिक फिनिश होता है, मान लीजिए हमने कहा कि हम प्रॉफिट एंड लॉस फाइनल कर दिए, तो उस प्रॉफिट एंड लॉस का कंप्लीट एक चैप्टर टेस्ट होगा। इसके साथ साथ जब दो तीन टॉपिक एक रिलेटेड टॉपिक वो कंप्लीट होंगे तो उनसे संबंधित एक ही टेस्ट सीरीज हम लोग फिर से ऑर्गेनाइज करेंगे। डाउट रिमूवल सेशन जो होंगे वो टेस्ट और प्रैक्टिस क्लास प्रैक्टिस बेस्ड होंगे। ये डाउट्स आप खुद हमें प्रोवाइड करते हैं, देते हैं और उनसे संबंधित हम एक लाइव डिस्कशन का सेशन ऑर्गेनाइज करेंगे आपके लिए और उसको हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, जिससे कि आप अपनी कंफ्यूजन जो कि आपको पर्टिकुलर हमारे टॉपिक्स को लेकर के, हमारे प्रैक्टिस सीट को लेकर के, हमारे टेस्ट सीरीज को लेकर के या किसी भी प्रकार से कहीं से आती है तो उसको आप लोग दूर कर सको। ये गतिविधि का पार्ट है, हमारी एक्टिविटी का पार्ट है।
कंबाइंड टेस्ट सीरीज होगी। कंबाइंड टेस्ट सीरीज जो एक बड़े लेवल पे हम लोग ऑर्गेनाइज करते हैं, जो परीक्षा के दौरान ये होता है, आफ्टर फिनिशिंग द कोर्स, जब कोर्स आपका कंप्लीट हो जाता है। ये टेस्ट सीरीज बड़े ही ऑथेंटिक होते हैं, इनका सीधा सीधा लिंकअप आपकी परीक्षा से होता है, इस बात को मानकर चलिएगा। हम लोग भले ही इस परीक्षा को लेकर के, जैसे हमारी गतिविधि जो होगी, हमारी एक्टिविटी जो होगी, अगर हम इस परीक्षा की बात करें तो मान लीजिए इस परीक्षा को अगर हमने नहीं फेस कराया है, लेकिन फिर भी मानकर चलिएगा कि उस विषय को पढ़ाने के दौरान, उस विषय को फेस करने के दौरान इतना एक्सपीरियंस टीचर्स को हो जाता है, अध्यापक को हो जाता है, मेरे ही नहीं सबकी बात मैं कर रहा हूं, कि वह अगर चाहे, अगर वो सही तरह से एनालिसिस करे तो पर्टिकुलर उस क्वेश्चन को, उस पर्टिकुलर टाइप को निकाल सकता है जो परीक्षा में पूछा जा सकता है। हमारी ही तरह लोग होते हैं जो इस पेपर को रेडी करते हैं, हमारी सोच उनकी सोच से कहीं डिफर नहीं हो सकती है, लगभग लगभग मैच करती है। इसलिए हम लोग भी पूरी प्लानिंग के साथ उस चीज़ को रेडी करते हैं, उस चीज़ को प्रिपेयर करते हैं, तैयार करते हैं, जहां से पर्टिकुलर क्वेश्चंस उठाए जाते हैं। ये टेस्ट सीरीज बड़े ऑथेंटिक होंगे। एक क्विक रिवीजन और कंप्लीट रिवीजन जो बड़ी-बड़ी क्लासेस लेके चार से पांच घंटे, तीन से घंटे का मैराथन जिसमें पूरा कोर्स लगभग लगभग कवर कराया जाता है, ये भी हमारे इस पाठ्यक्रम का हिस्सा है। मैंने जैसे कहा कि कोर्सेस में जुड़ने का दो प्रारूप है, एक तो मैंने पेड ग्रुप बताया, एक मैंने टेलीग्राम बताया। आप पेड और टेलीग्राम की गंभीरता को समझ सकते हैं। इसको लेकर के मैं आप सभी को सबसे पहले संस्थान के द्वारा जो प्रोवाइड किया गया व्हाट्सएप एंट्री नंबर है वो मैं आपको देता हूं। इस व्हाट्सएप एंट्री नंबर को आप लोग जो है अपनी मोबाइल फोन में, अपनी डिवाइस में सेव करें और इस पर अगर आप जुड़ना चाहते हैं, क्योंकि देखिए आप कहीं और से सूचना प्राप्त करें, हो सकता है ऑथेंटिक ना हो, बहुत सारे ऐसे र्यूमर, बहुत सारे ऐसे, आ, ऐसे लोग हैं मार्केट में जो कि अलग-अलग तरह से चीज़ों को प्रेजेंट करते हैं, तो हम लोग ऑथेंटिक वे में आपके सामने आकर के इन नंबर्स को प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आपको सीधा-सीधा एंट्री फॉर जूनियर आप लिख करके मैसेज करने से, जैसे ही आप मैसेज करते हैं, संस्थान के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जो एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, आपसे तुरंत संपर्क करते हैं और आपको बैचेस में जुड़ने की पूरी रूपरेखा, पूरी गतिविधि को आपके सामने एक्सप्लेन करते हैं। इनके साथ-साथ भी आपके पास संस्थान से जो भी आपकी क्वेरी ऐसी होती, कभी-कभी आपको लगता है कि हम वर्चुअल चीजों को सही से ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे हैं, इसके लिए कुछ कॉलिंग नंबर्स भी आपको दिए गए हैं। एक आईवीआर नंबर है आपके पास, देखिए इसको भी आप नोट कर सकते हैं, nine three one one five two three three four four. इस नंबर के अलावा आपके पास इस नंबर से आप सीधा सिस्टम से बात करते हैं। इन नंबर से आप पर्टिकुलर एक एक काउंसलर से बात करते हैं जो कि हमारे संस्थान का रिप्रेजेंटेशन करती हैं, जो संस्थान को रिप्रेजेंट करती हैं या करते हैं। आपके सामने कुछ सीरीज के नंबर दिए गए हैं, लास्ट में one two three four five six इस तरह से, बाकी के सारे डिजिट्स देखिए सेम है, nine zero seven six six zero five seven five one, बाकी में five two five three five four. आप इन पर सीधा कॉल करके संबंधित बैच से, संस्थान की एक्टिविटीज से, संस्थान की गतिविधियों से आपकी जो भी कंफ्यूजन विषय को लेकर के बनती है, कॉम्बिनेशंस को लेकर के बनती है, कोर्स में जुड़ने को लेकर के बनती है या किसी भी प्रकार की बनती है, आप इन पर संपर्क करके अपनी कंफ्यूजन, अपनी डाउट को दूर कर सकते हैं। ये हमारा सिस्टम था।
अब आते हैं, हम बात करते हैं गणित विषय को लेकर के। जैसा कि मैं मैथ्स की बात कर रहा हूं और मैथ को लेकर के मैं आपके सामने हर एक एक्सप्रेशन, हर एक पॉसिबिलिटीज को रिप्रेजेंट कर रहा हूं। मैथ आप जानते हैं खुद ही, अगर आप मैथ पढ़े तो मैथ जो पढ़ा है वास्तव में बहुत इफिशियंसी उसमें दिखाता है, बहुत अच्छा फील करता है और बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी होता है जिसने सीरियसली पढ़ा है। जिसने नहीं पढ़ा है उसको कन्फ्यूजन्स भी उसके सामने अपार हैं, भरमार है कन्फ्यूजन्स की। लेकिन जैसे मैंने पहले भी कहा और मैं अब भी कह रहा हूं कि विषय की टेक्निकलिटी, विषय की गंभीरता कंपटीशन के बिहाफ पर हमको लेकर चलनी है। मैं एक पाठ्यक्रम को आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, लेकिन पाठ्यक्रम का यह शेड्यूल अभी इंटरनेट पे आपके सामने है, जो लेटर्स में जो संस्था, जो अनाउंसमेंट हुआ उसमें घूम रहा है। इसकी बहुत सारी ऑथेंटिसिटी, जो भी बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक होगा तब जब नोटिफिकेशंस आपके सामने प्रेषित किया जाएगा। हालांकि 99% मानकर चलिए यही पाठ्यक्रम है, लेकिन इस पाठ्यक्रम के बारे में भी मैं बताऊंगा, यह अगर आयोग ने दिया है, जैसा कि अन्य परीक्षाओं में आप देखते हैं। परीक्षाओं को देने के बाद जब हम एक्सपीरियंस्ड होते हैं इन चीज़ों से तो अनुभव करते हैं। जो आयोग ने हमें पाठ्यक्रम दिया, बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो इसमें है परीक्षा में नहीं है, या परीक्षा में है इसमें नहीं है, लेकिन अगर उनको सिद्ध करना होगा तो सिद्ध कर देंगे कि आपके पाठ्यक्रम में कहीं ना कहीं वह वर्ड इनविजिबल है, दिख नहीं रहा लेकिन है। मैं आपको वो चीज समझाऊंगा, उन सारी टेक्निकलिटीज को बताने की कोशिश करूंगा, कैसे कैसे मैं उन चीज को ब्रेक करूंगा और कैसे कैसे उन प्रोसेस को आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। गणित को लेकर के मैंने कंप्लीट पाठ्यक्रम को यहाँ पर प्रेजेंट किया है, आप देखिएगा। अगर उन्होंने पहला पॉइंट मेंशन किया गया है, किया है जिसमें उन्होंने साफ-साफ नेचुरल नंबर्स मतलब प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, परिमेय संख्याएं। आप पब्लिक प्लेटफॉर्म पर जाकर के हमारे वीडियो किसी को देखिएगा जिसमें मैंने नंबर सिस्टम पढ़ाया है। नंबर सिस्टम अगर मैंने पढ़ाया है तो जाहिर सी बात है हम लोग यहाँ पर संख्या प्रणाली की बात कर रहे हैं, संख्या प्रणाली की बात कर रहे हैं। और संख्या प्रणाली केवल इन तीन नंबर पे डिपेंडेंट नहीं होती है कि प्राकृतिक संख्या पढ़ लें, पूर्ण संख्या पढ़ लें और आप रैशनल नंबर मतलब परिमेय संख्या पढ़ लें। ये देखिए अंग्रेजी हिंदी दोनों में लिखा है और मेरा पढ़ाने का तरीका भी यही रहेगा कि आपको मैं बाइलैंग्वेल पढ़ाने की कोशिश करूंगा, प्रैक्टिस सीट भी जो मैं दूंगा वो आपको बाइलैंग्वेल ही प्रोवाइड करूंगा। इसलिए आप निश्चिंत रहिएगा, अगर आप हिंदी मीडियम के हैं तो भी और अंग्रेजी मीडियम के हैं तो भी आप उसको लेकर के कंफ्यूज नहीं होंगे कि आपको हिंदी में है तो हिंदी अंग्रेजी में प्रॉब्लम आ रही है, अंग्रेजी में हिंदी में, दोनों में मैं उसी हिसाब से उसी गंभीरता के साथ प्रॉपर आपको रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूंगा। मैं नेचुरल नंबर भी बोलूंगा, प्राकृतिक संख्या भी बोलूंगा, मैं होल नंबर भी बोलूंगा, पूर्ण संख्या भी बोलूंगा। तो इसलिए बाइलैंग्वेल वाले मतलब हिंदी अंग्रेजी दोनों में जो कंफ्यूजन जिसको आती है वो लोग निश्चिंत रहेंगे। मैंने जैसे कहा कि यह तीन शब्दों से बना चैप्टर केवल नहीं होगा टॉपिक, यह पूरा संख्या प्रणाली का कॉन्सेप्ट होगा। संख्या प्रणाली को जब मैंने प्रेजेंट किया है, अगर आप पब्लिक पे जा करके किसी भी वीडियो को मेरा उठा के देखिएगा तो आपको स्पष्ट हो जाएगा कि संख्या प्रणाली एक्चुअली किस प्रकार से प्रेजेंट की जाती है, मैथ की शुरुआत कैसे होती है। और वास्तव में इन्होंने शुरू किया है तो बढ़िया किया है यहाँ पे यार, अगर इन्होंने प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, परिमेय संख्या को डेप्थ में उठाकर देने की कोशिश की है तो बढ़िया है। लेकिन इसको मैं शुरू करूंगा संख्या प्रणाली में, और इस दिन जिस दिन मैं आपको संख्या प्रणाली प्रेजेंट करूंगा उस दिन मैं गणितीय सिस्टम को, गणित को ही प्रेजेंट करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि गणित संख्या एक दूसरे के पूरक हैं। गणित है तो संख्या पर बेस्ड है, संख्या है तो गणित पर बेस्ड है। तो जाहिर सी बात है गणित को पढ़ने के लिए संख्या की सारी टेक्निकलिटी, सारी रूपरेखाओं को पढ़ने की आवश्यकता है। सीधा सीधा फैक्ट है। अच्छा दिया है इन्होंने सिलेबस के हिसाब से। जैसा कि मैंने अनुभव किया इनके सिलेबस को देखने के बाद, यह पूरा सिलेबस अर्थमेटिक पर कम, एडवांस मैथमेटिक्स पर ज्यादा फोकस्ड है। आप देखेंगे तो आपको मैं समझाऊंगा। एडवांस मैथमेटिक्स जो कि हम लोग एक दिवसीय परीक्षाओं के लिए जो फील करते हैं, फेस करते हैं, जिसमें हमें मानकर चलते हैं कि अगर किसी एक दिवसीय परीक्षा को हम दे रहे हैं तो साठ प्रतिशत लगभग माना जाता है अंकगणित आता है, और लगभग सारे टीचर्स अर्थमेटिक्स या अंकगणित से ही प्रारंभ करते हैं, और चालीस पैंतालीस परसेंट मानकर चलते हैं कि एडवांस से आएगा, जिसमें ज्योमेट्री हो गया, मेंसुरेशन हो गया, टेक्नोमेट्री हो गया, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो गया, वो सब माना जाता है। लेकिन यहाँ पर ज्यादा उन्होंने फोकस एडवांस मैथ्स पे किया है, मैं आपको दिखाऊंगा। आप देखिएगा, आगे बढ़ेंगे तो आगे इन्होंने सिलेबस में क्या दिया है। इन्होंने कहा पूर्णांक कोष्टक लघुत्तम समाप एवं लघुत्तम समापवर्त एवं महत्तम समापवर्त। बात इन्होंने पूर्णांक की है तो पूर्णांक वही आपके पिछले वाला जो अभी टॉपिक लिखा गया था उसी का पार्ट है, अर्थात वो नंबर सिस्टम का पार्ट है। ये जो कोष्ठक है, ये कोष्ठक मैं एक्सप्लेन करता हूं, कहता हूं कि कोष्ठक कुल चार प्रकार के बनकर आए। एक बार ब्रैकेट्स के रूप में, एक आपका स्मॉल ब्रैकेट के रूप में, छोटा ब्रैकेट जो होता है, एक करली ब्रैकेट्स के रूप में जो मझला होता है, एक आपका जो है स्क्वायर ब्रैकेट के रूप में। अब इसको देखिए प्रेजेंट कैसे करा। ये स्क्वायर है, इसके अंदर मझला है, इसके अंदर छोटा है, इसके ऊपर बार है। ये जो प्रक्रिया है पूरी की पूरी कहां पर अप्लाई की जाती है, सिंप्लीफिकेशन में। सिंप्लीफिकेशन जिसको हिंदी में हम लोग सरलीकरण कहते हैं। अब इस सरलीकरण को जब मैं पढ़ाऊंगा तो सीधा सरलीकरण पे तो मैं आ ही नहीं सकता, कोई नहीं आ सकता अगर सही आपको पढ़ा रहा है तो। सरलीकरण भी पहुंचने के लिए आपको मैथमेटिकल एक्शंस पढ़ने पड़ेंगे। एक्शंस का मतलब जो गणित में कैलकुलेशंस की जाती हैं उस पर पहले हमें डिटेल्ड इंफॉर्मेशन लेनी होगी। मतलब हमें जोड़, घटाव, गुणा, भाग, वर्ग, वर्गमूल, घन, घनमूल, हालांकि सिलेबस में इन्होंने दिया है नीचे, वर्ग, वर्गमूल, घन, घनमूल, जो भी भिन्न दशमलव की परिस्थिति हो सकती है, क्योंकि ये जो एक्शंस आप परफॉर्म करेंगे नंबर की तीन कैटेगरी पर परफॉर्म करेंगे संख्याओं की। कौन कौन सी? एक तो पूर्णांक, दूसरा भिन्न, तीसरा दशमलव। मेजर हम देखें तो हमें जो फेस करने को संख्याएं आती हैं वो तीन ही आती हैं। दशमलव संख्या मिलेगी आपको, पूर्णांक संख्या मिलेगी, भिन्न संख्या मिलेगी, इसके अतिरिक्त हमें संख्याएं फेस करने को नहीं मिलती हैं। तो हम इन तीनों संख्याओं को के ऊपर जितने भी परफॉर्म किए जा सकने, जा सकने वाले एक्शंस हैं, जोड़ने, घटाने, गुणा भाग की जो भी परिस्थितियां हो सकती हैं, वर्ग करना, वर्गमूल निकालना, स्क्वायर मीन्स स्क्वायर रूट करना, क्यूब करना, क्यूब रूट करना, अर्थात घन निकालना, घनमूल करना, ये सारे एक्शंस हम उन सभी नंबर्स पर परफॉर्म करेंगे और इसी को लाके एडवांस कर देंगे सरलीकरण में। और जब मैं आपको सरलीकरण पढ़ाऊंगा तो सरलीकरण को मैं तीन रूपों में आपको पढ़ाऊंगा।
एक तो बॉडमास रूल पढ़ाऊंगा, बॉडमास रूल में ही आपका देखिए ब्रैकेट्स इन्वॉल्व है जो इन्होंने कोष्ठक लिखा है। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पर कुछ अलजेब्रा के कॉन्सेप्ट भी लूंगा, बीजगणितीय सिस्टम को मैं आपको समझाऊंगा, साथ साथ कुछ एक्सपोनेंट्स जो घात के सिस्टम होते हैं, घात के क्वेश्चंस होते हैं, उनके बारे में डिटेल्ड में देने की कोशिश करूंगा। तो सरलीकरण, अब कहने को देखिए एक शब्द था कोष्ठक, लेकिन उसने कितना कुछ आपको सामने, आपके सामने प्रेजेंट किया। इसलिए मैं कहता हूं ना कि कोई चीज जो लिखा है वो एक्चुअली है, ये बात को हम लोग ही समझ सकते हैं, और यही समझ करके यही टेक्निकलिटी जिसने क्रैक कर ली वो समझ लीजिए सही स्तर पे पढ़ाई कर रहा है। अब मैं केवल कोष्ठक आपको बोल दूं भैया तीन कोष्ठक के चार होते खत्म हो गया कोर्स, ऐसे नहीं हो सकता। आप उस कोष्ठक के अंतर्गत जो भी परिस्थितियां हो सकती हैं उनका जितना उपयोग हो सकता है उस प्रॉपर आप सभी को रिप्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे, तब जाकर के यहाँ पर वही चीजें बनकर आएंगी। मेरा उद्देश्य वही है, वो भ्रम, वो कंफ्यूजन, वो जो चीजें टर्म जो विजिबल नहीं है, जो दिख नहीं रहे हैं, उन सभी को एक्सप्लेन करना ही यहाँ पर उद्देश्य रहेगा। एलसीएम एचसीएफ मैथ्स का एक बहुत बड़ा सेगमेंट होता है, बहुत बड़ा पार्ट होता है, और इसका उपयोग लगभग लगभग हर चैप्टर में होता है। लेकिन इसको भी पढ़ने के लिए मैं नंबर सिस्टम की एक बहुत ही महत्वपूर्ण इकाई जिसको कहते हैं डिविजिबिलिटी रूल, डिविजिबिलिटी रूल मैं आपको पढ़ाऊंगा अलग से, जिसको हिंदी में कहते हैं भाज्यता का नियम, जहां पर आपको यह सिखाया जाएगा कि कोई संख्या, एक बड़ी संख्या कुछ डिजिट्स की है, कुछ दी गई संख्याओं से किस प्रकार से भाज्य है और भाज्य होने की क्या टेक्निकलिटी, क्या टेक्निक्स हो सकती है। ये भाज्यता का नियम जब हम पढ़ेंगे तो उसके आधार पर एलसीएम और एचसीएफ पढ़ेंगे। एलसीएम एचसीएफ एक ऐसा चैप्टर है जो कहने को बहुत आसान है, लेकिन इसका उपयोग ऐसे ऐसे प्रश्नों में किया जाता है जहां पर एलसीएम एचसीएफ हम सोच भी नहीं सकते हैं, वहां वहां सीधा सीधा, क्योंकि इनको तभी अच्छे से कोई कहा जाएगा कि एचसीएफ एलसीएम की जानकारी आपको है जब आप थ्योरेटिकल शब्दों को, थ्योरेटिकल प्रश्नों को पढ़िए और उसमें अपनी जरूरत के हिसाब से एलसीएम एचसीएफ अप्लाई कर सकें। तो इसका उपयोग बड़ा ही गंभीर है, तो मैं उस गंभीरता को यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट करूंगा जो एक्चुअल इसकी आवश्यकता है। तो मानकर चलिएगा इस टॉपिक को भी बड़ा ही सीरियस और बड़ा ही ऑथेंटिक आपको पढ़ाया जाएगा, जो मैंने अभी डिस्कस किया आपको। जो हमने कोष्ठक वहां लिखा था उसी दौरान मैंने आपको बता दिया कि जितने भी मैथमेटिकल एक्शन होंगे जो जनरली जोड़ घटाव गुणे भाग को लेकर के हैं वो तो ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ वर्गमूल करना, तो उसके पहले वर्ग तो पढ़ना ही पड़ेगा ना, घनमूल करना, घनमूल करना है तो घन तो पढ़ना ही पड़ेगा ना, ये सब प्रोसेस हमको लेकर चलने हैं। तो ये समीकरण एक तरह से सिंप्लीफिकेशन का ही पार्ट है, अलग से बिल्कुल नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर वर्गमूल और घनमूल की जो संक्रियाएं होती हैं, सर्वसमिकाएं होती हैं, उसको इनके माध्यम से बढ़ने की कोशिश करेंगे। आगे मैं बढ़ता हूं। देखिए अब देखिए जैसे मैंने आपसे कहा है ज्यादातर जो फोकस्ड है वो आपके एडवांस मैथमेटिक्स के ऊपर है। एडवांस मैथमेटिक्स के अंतर्गत ही अलजेब्रा आता है। अगर एक दूसरी परीक्षा की कोई तैयारी किया है या जानता है तो जानता होगा कि अलजेब्रा जो होगा वो एडवांस मैथमेटिक्स के अंतर्गत ही आता है। जहां पर हम बीज गणित, जिसको हिंदी में अलजेब्रा कहते हैं, अलजेब्रा में आप बेसिक रूप से अगर फोकस करेंगे तो यहां पर जो कॉम्बिनेशन यूज किया जाता है वेरिएबल का, वेरिएबल जिसको हम लोग चर राशि कहते हैं और कांस्टेंट जिसको हम अचर राशि अचर राशि कहते हैं, कांस्टेंट। अब देखिए लिखा होगा बीजगणितीय कॉन्सेप्ट मतलब बीजगणितीय अवधारणा, चर संख्याएं, चर मतलब वेरिएबल जैसे अननोन वैल्यूज जो होती हैं, जैसे अगर मान लीजिए एक्स में मैं इक्वेशन बनाऊं, वाई में मैं बनाऊं, एक्स की घात जो भी मैक्सिमम हो या उसके ऊपर डिपेंडेंट बनाऊं, कभी एक्स की घात दो पर बनाऊं, कभी तीन पर बनाऊं, मतलब यहां पर हमको सीधा सीधा अगर सोचा जाए तो हमको समीकरण पढ़ना है। क्या पढ़ना है? समीकरण, जिसको इक्वेशन कहते हैं, जो दो कॉम्बिनेशन से बनती है, मतलब वेरिएबल और कांस्टेंट, और साथ साथ जो मैथमेटिकल एक्शन के दौरान सिंबल यूज किए जाते हैं, लाइक जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग, बराबर, उन सिंबल्स का प्रयोग किया जाएगा। और अगर हम समीकरण बनाएंगे तो समीकरण के जितने भी प्रिंसिपल मतलब जितने भी उसके सिद्धांत हैं उनको समझने की जरूरत होगी। समीकरण के जितने भी क्लासिफिकेशंस हैं, जितने भी इसके वर्गीकरण है, उनको भी समझने की कोशिश करनी होगी। मतलब एक पद का समीकरण है कि दो पद का है कि तीन पद का है, कि एक घात का है कि दो घात का है कि तीन घात का है, ज्यादा घात का है, कि आपका जो है समीकरण पॉलिनॉमियल है, बहुपद है, और अगर बहुपद है तो उसकी डिग्री क्या है, उसका घात क्या है। इस प्रकार से समीकरण को ये उनके सिद्धांतों को पढ़ना। अगर वह द्विघात का है तो द्विघात के कितने सिद्धांत हो सकते हैं, उसके रूट का कॉन्सेप्ट क्या हो सकता है। अगर वह दो पदों का है तो दो पदों पर आधारित रैखिक समीकरण की सिचुएशंस क्या है, उनके सॉल्यूशन का प्रोसेस क्या है। और अगर हम इस प्रकार से समीकरणों को समझते हैं तो समझने के दौरान केवल हमें प्रिंसिपल पे थोड़ी वर्क करना होगा, उनके कैलकुलेशन पर भी वर्क करना होगा। उनके कैलकुलेशन को भी शायद अगले चैप्टर्स में कहीं पर मेंशन किया जाए तो समीकरण को पढ़ना, समीकरण के सिद्धांत को सीखना, साथ साथ समीकरण से संबंधित जो कैलकुलेशंस हो सकते हैं उनको मेजर रूप में हमें यहाँ पर डिस्क्राइब करना होगा। हो सकता है आगे दिया और देखिए दिया है बीजीय व्यंजकों को जो हम बीजगणितीय इक्वेशंस यूज करेंगे उनको ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना, मल्टीप्लाई करना, भाग करना, गुणा करना, और इसमें व्यंजकों के पदों एवं पदों के गुणांक, मतलब जैसे मैंने आपको बताया था कोफिशिएंट उनके क्या हैं, कौन किस पे डिपेंडेंट है, किस पे डिपेंडेंट नहीं है, कौन लाइक है, सजातीय जिसको कहते हैं, कौन विजातीय अर्थात अनलाइक है, उनकी डिग्री क्या है, व्यंजकों की डिग्री क्या है, जो हाईएस्ट पावर होती है वो डिग्री होती है, दो पद के हैं, त्रिपद के हैं। मैंने कहा ना कि ये जो लिखा है उसने वो मैंने वहीं पर आपको मेंशन कर दिया। जब मैं समीकरण आपके सामने प्रेजेंट करूंगा तो ये जो कुछ इसने मेंशन किया है ये सब मेरे दिमाग में पहले से फिट है कि ये सब चीज मुझे करानी ही करानी है। इस तरह से मैं कहूंगा कि जो भी मैं टॉपिक उठाऊंगा वो टॉपिक से संबंधित जो भी कुछ भी पूछा जा सकता है वो मेरे दिमाग में भरा पड़ा है कि क्या-क्या पूछा जा सकता है, किस प्रकार की स्थिति आ सकती है। इसलिए आप पूरी तरह से आश्वस्त रहिएगा कि आप सही डायरेक्शन में, सही हाथ में। ये आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा कि कोई भी चीज को लेकर के मैं कहीं से भी किसी परिस्थिति को स्किप करके बढ़ जाऊंगा। मैं अगर पढ़ाऊंगा तो ईमानदारी पूर्वक पढ़ा सकता हूं इसलिए पढ़ाऊंगा, नहीं तो नहीं पढ़ाऊंगा, सीधी सी बात है। तो इसलिए आप इस पर तो पूरा कायम रखिएगा, उस भरोसे को कायम रखिएगा कि मैं कंप्लीट और कंप्लीट में आपको पूरे डिटेल्ड इंफॉर्मेशन दूंगा जहां पर भी जरूरत होगी। आगे बढ़ते हैं।
ये देखिए, इसके बाद देखिए उसी समीकरण के बारे में अभी डिस्कस कर ही रहा था कि युगपत समीकरण है जिसको लीनियर इक्वेशन कहते हैं, इसको साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन कहते हैं। दो पदों पर आधारित जो रैखिक समीकरण होते हैं वो आपके साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन कहलाते हैं। वर्ग समीकरण, रेखीय समीकरण जो लीनियर इक्वेशंस बनकर आते हैं, जो हमारे पास एक जिनकी डिग्री होती है उनके बारे में, मतलब उस समीकरण की जो भी पॉसिबिलिटीज होती है जो उन्होंने मेंशन किया वो मैंने पहले से आपको मेंशन करके बता दिया है हमें उसके अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है। अब आगे थोड़ा सा अगर हम लोग आते हैं, ध्यान से देखिएगा, ये जो कॉन्सेप्ट है जैसे समांतर रेखा है, चतुर्भुज की रचनाएं, त्रिभुज, ये अगर इसकी बात किया जाए तो ये ज्योमेट्री का पार्ट है। और मैं ज्योमेट्री अगर स्टार्ट करूंगा तो मैं सीधा सीधा समांतर रेखाएं थोड़ी बोल दूंगा। ज्योमेट्री को पहले पहले मैं बताऊं भैया ज्यामिति है। अब ज्यामिति के बारे में मैं एक्सप्लेन करूंगा कि जो ज्योमेट्री है वो जियो प्लस मिट्रियान से बनी है। जियो प्लस मिट्रियान जिसको हम लोग कहते हैं, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है। जियो मतलब अर्थ है, पृथ्वी जिसको कहते हैं, मिट्रियान मतलब मापन है, मेजरमेंट करना। पृथ्वी या पृथ्वी पे संबंधित, पृथ्वी से संबंधित जितनी भी फिगर्स हैं, मतलब आकृतियां हैं, उन आकृतियों का जो मेजरमेंट है वो ज्यामिति पर आधारित है। और इस अवधारणा को एक बहुत बड़े वैज्ञानिक थे जिनका नाम यूक्लिड था, उन्होंने प्रोवाइड किया था। इसलिए यूक्लिड को फादर ऑफ ज्योमेट्री बोला गया। उन्होंने बताया कि किस प्रकार से जो अर्थ है, अर्थ से संबंधित जितने भी फिगर्स हैं, अर्थ इसलिए बोला उन्होंने क्योंकि अर्थ को हम लोग यहाँ पर जैसे हम प्लेन पर भी कंसीडर करेंगे और स्पेस में भी कंसीडर करेंगे, अर्थात हम यहाँ पर टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट्स की भी बात करेंगे, टू डायमेंशनल फिगर की बात करेंगे या थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट्स की भी बात करेंगे। किसी भी प्रकार का जो फिगर हो सकता है, उस फिगर के संबंधित जो कैलकुलेशन संभव हैं उन सारे कैलकुलेशंस को हम ज्यामिति के अंतर्गत पढ़ते हैं। ज्यामिति को पढ़ाने के दौरान मैं कहूंगा कि अगर किसी भी फिगर को बनाना है तो उस फिगर को बनाने के लिए मुख्य रूप से तीन इसकी बेसिक इकाइयां होती हैं। कौन-कौन सी होती हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। किसी भी फिगर को बनाने के लिए सबसे पहला जो रिक्वायर्ड टर्म होता है वो पॉइंट होता है, मतलब बिंदु होता है। बिंदु से दो बिंदुओं को मिलाते हैं तो रेखा बनती है, लाइन बनती है, जिसको रेखा कहते हैं। दो रेखाओं को आपस में जोड़ते हैं तो उनके बीच एक कोण बनता है, कोण बनता है। कोई फिगर है बिना इन तीनों के संभव ही नहीं हो सकता है, चाहे जिस प्रकार के फिगर की बात कीजिए। सबसे पहले बिंदु हो, बिंदु को बिंदु से मिलाइए, रेखा बनेगी। रेखा भी की कैटेगरी होती है अलग अलग, रेखा भी आपकी लीनियर होती है, रेखीय होती है या कर्व्ड होती है, वक्र रेखा भी होती है। रेखाओं के भी अपने अलग अलग सिद्धांत होंगे कि रेखाएं कभी एक दूसरे के पैरेलल होंगी, कभी प्रतिच्छेदी होंगी, कभी जो है कोसेंट्रिक होंगी, अलग अलग प्रकार की स्थितियां बनेगी रेखाओं को। रेखाओं से बिंदुओं का सिस्टम क्या हो सकता है, बिंदुओं से रेखाओं का सिस्टम क्या हो सकता है, रेखाओं का उपयोग कोणों में कैसे किया जाता है, मतलब इनके जितने सिद्धांत होंगे वो सारे के सारे डिटेल्ड यहाँ पर पढ़ने होंगे फिगर बनाने से पहले।
जब यह फिगर बन जाएगा तो उस फिगर को भी जनरलाइज किया जाएगा कि वह फिगर क्लोज्ड है, बंद आकृति है कि ओपन है कि खुली आकृति है। बंद अगर है, अगर वह बंद आकृति है तो वह आपका एक पॉलीगन मतलब बहुभुज कहलाया। बहुभुज के जितने सिद्धांत हो सकते हैं, हो सकता है सिलेबस में ना दिया हो, लेकिन बहुभुज के जितने सिद्धांत हो सकते हैं, सभी आंतरिक कोणों का मान क्या है, सभी बाह्य कोणों का मान क्या है, प्रत्येक आंतरिक प्रत्येक बाह्य का क्या संबंध है, इस प्रकार की जितनी, या बहुभुज अगर है तो वह रेगुलर है, नियमित है, इरेगुलर है, अनियमित है, क्या स्थिति बन सकती है, वो मैंने जैसे कहा ना कि जो जो शब्द रिलेट करते जाएंगे वो आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा रहेंगे मेरी तरफ से। उन्होंने जो दिया वो अलग चीज है, मेरी तरफ से वो पाठ्यक्रम का हिस्सा रहेंगे, इस बात को आप गारंटीड मानकर चलिएगा। तो ये ज्योमेट्री इतना आसान नहीं जितना इन्होंने दो शब्दों में लिख करके छोड़ दिया है, इसको प्रॉपर हमें डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। जैसा मैंने आपको कहा, इस फिगर पर पहुंचने के पहले, इस त्रिभुज पर पहुंचने के पहले, इस चतुर्भुज पर पहुंचने के पहले, चतुर्भुज पर पहुंचने से पहले आपको उन पीछे की जो चीजें मैंने बताई उस पर डिस्कशन करना होगा। जब फिगर बना, जैसे मैंने कहा ना क्लोज फिगर बन गया, क्लोज मतलब बंद आकृति, तो सबसे पहली बंद आकृति आपकी त्रिभुज ही बनकर आई। त्रिभुज है, त्रिभुज के जितने भी प्रोसेस या जितने भी अलग अलग प्रकार हो सकते हैं। चतुर्भुज जो चार भुजाओं से घिरी आकृति है उसके भी जितने भी प्रकार हो सकते हैं, उसका पूरा कॉन्सेप्ट क्या है, ये सारा डिटेल्ड आपको यहाँ पर पढ़ना होगा। और इसको पढ़ने के बाद देखिए आगे जो हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि देखिए ये जो ज्योमेट्री है यह मैंने कहा सीधी रेखा से भी बनी है तो कर्व्ड लाइन से भी बनी है। सीधी रेखा से तो त्रिभुज बन रहा है, चतुर्भुज, पंचभुज, षड्भुज ये सब बन रहे हैं, लेकिन वक्र रेखाओं से भी फिगर बनता है जिसको हम वृत्त कहते हैं। और वह वृत्त जिसको हम सर्कल कह रहे हैं वो अगर देखा जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर है। इस वृत्त को त्रिभुज के साथ भी पढ़ा जाता है, चतुर्भुज के साथ भी पढ़ा जाता है, किसी भी फिगर के साथ पढ़ा जाता है। और वृत्त को डिटेल्ड पढ़ना आपके इस पूरे पाठ्यक्रम का हिस्सा होगा और इससे संबंधित प्रश्न बहुत पूछे जाएंगे, मानकर चलिएगा। ये लिखा है देखिए, वृत्त क्या है, जिस समय मैं वृत्त पढ़ाऊंगा आपको उसी समय वृत्त की संबंधित जितनी भी स्थितियां हो सकती हैं, उसने केवल साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल अर्थात चक्रीय चतुर्भुज लिखा है, जबकि मैं जब पढ़ाऊंगा तो वहां पर आपको स्पर्श रेखा ही नहीं बताई जाएगी, वहां जीवा भी बताई जाएगी, आर्क भी बताया जाएगा, मतलब कॉर्ड भी बताया जाएगा, आर्क भी बताया जाएगा, कॉर्ड आर्क के रिलेशनशिप भी बताए जाएंगे, उनके इंटरसेक्शन के कॉन्सेप्ट बताए जाएंगे, स्पर्श रेखा की प्रोसेस पूरा समझाई जाएगी, स्पर्श रेखाओं के जितने भी सिद्धांत है उसको समझाया जाएगा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल जो चक्रीय चतुर्भुज लिखा है वो भी समझाया जाएगा। आपको ये पूरी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन आपको मैं क्लास के माध्यम से आपको प्रोवाइड करूंगा, निश्चिंत रहिएगा इस सब चीजों के लिए। आगे मैं बढ़ता हूं, देखिए ये कुछ अर्थमेटिक का पार्ट यहाँ पर इन्होंने उठा के रख दिया है, जो कि अर्थमेटिक में मानकर चल रहा था कि केवल एडवांस से कोई मैथ नहीं बनती है बिना अर्थमेटिक। तो देखिए अर्थमेटिक में जो जनरल चीजों की आवश्यकता है, जैसे अनुपात, समानुपात। अनुपात एक ऐसा प्रोसेस है, जब मैं अर्थमेटिक पढ़ाता हूं तो अधिकतर चैप्टर्स में मैं अनुपात का प्रयोग करता हूं। अनुपात के पहले मैं परसेंटेज पढ़ाता हूं। कुछ टॉपिक देखिए जैसे दिए गए हैं यहाँ पर, लाभ हानि, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, ये ऐसे टॉपिक हैं जो बिना परसेंटेज के संभव नहीं है। तो बगैर परसेंटेज पढ़ाए मैं कह दूं एक लाभ हानि पढ़, देखिए इसमें परसेंटेज लिखा नहीं कहीं पर, यहाँ पर सॉरी लिखा है, लेकिन उस तरह से जैसे हम परसेंटेज को एप्लीकेशंस के तौर पर पढ़ें, मेरी बात को समझिएगा, परसेंटेज को पहले एप्लीकेशंस के तौर पर, प्रोसेस के तौर पर पढ़ें, उसको हम अप्लाई करें कहां पर, लाभ हानि में, साधारण ब्याज में, चक्रवृद्धि ब्याज में, छूट में, जो जो इनसे रिलेट करते टॉपिक हैं, तो आप उसको पूरी तरह से परसेंटेज के साथ पढ़ेंगे। ये जो अनुपात समानुपात का प्रोसेस है, तो अनुपात समानुपात जैसे केवल भर लिखा है, जबकि मैं अनुपात समानुपात को केवल अनुपात समानुपात नहीं मानता हूं, उसके कुछ अलग-अलग खंड भी होते हैं। जैसे इसके जो बेसिक चीजें हो तो ठीक है, इनके जितने सिद्धांत हो तो ठीक है, इनके जो और जो रिलेटेड टर्म्स हैं जो कि सीधा-सीधा दिखे नहीं रहे हैं, मतलब यहाँ पे लिखे नहीं गए हैं, लेकिन ये मानकर चलिएगा आपके प्रदेश स्तर की परीक्षा में एज रिलेशन का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा अगर अनुपात समानुपात लिखा है। पार्टनरशिप का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, पार्टनरशिप का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा। एज रिलेशन आयु संबंध जिसको कहते हैं, पार्टनरशिप जिसे साझेदारी कहते हैं। प्रदेश स्तर की परीक्षा में हम मान ही नहीं सकते कि इसके बगैर परीक्षा बनाई जाएगी, करी जाएगी, इसलिए लिखा भले नहीं है लेकिन प्रश्न तो पूछे पूछे जाएंगे। और परसेंटेज एक ऐसा टॉपिक होगा जिसे ही केवल पढ़ना है, लाभ हानि छूट साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज आपको कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं, अलग से पढ़ाया जाएगा, लेकिन केवल परसेंटेज के कॉन्सेप्ट से ही पूरा लाभ हानि होगा, छूट होगी, साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज होगा, कुछ अतिरिक्त नियम नहीं पढ़ने हैं। चारों चैप्टर इसी परसेंटेज पे ही डिपेंडेंट रहेगा, इसलिए आप निश्चिंत रहना। जब मैं परसेंटेज पढ़ाऊंगा तो उसी दौरान मैं आपको समझाऊंगा कि इतना भर पढ़ लेने से क्या-क्या कवर हो जाएगा और हो नहीं जाएगा, मैं उसे करके दिखाऊंगा और आप उस पर श्योरिटी फील करोगे कि हाँ सर सही है, परसेंटेज आपने पढ़ा दिया तो पूरा इसी से लाभ हानि भी कवर हो गया, छूट भी कवर हो गया, साधारण चक्रवृद्धि ब्याज सब कवर हो गए। इसलिए आप इसके लिए निश्चिंत रहना, ये मेरा पार्ट है, मैं जानता हूँ कि इसको मुझे कैसे प्रेजेंट करना है और क्या स्थिति इसकी बन सकती है। आगे मैं बढ़ता हूँ। ये देखिए कुछ जैसे पार्ट हैं जो हमारे मैथ्स का सेक्शन है, जैसे सांख्यिकी, सांख्यिकी स्टैटिस्टिक्स जिसको कहते हैं हम लोग यहाँ पर। सांख्यिकी के अंतर्गत कुछ जो टेक्निकलिटीज हैं आप जानते होंगे कि इसके अंतर्गत हमें आंकड़ों को रिप्रेजेंट करना, आंकड़े, आंकड़े मतलब जैसे कि किसी विद्यालय में छात्रों के प्राप्तांक हो सकते हैं, किसी हॉस्पिटल में मरीजों के आयु हो सकती है, उनके भार हो सकते हैं, किसी कंपनी के सभी एम्प्लॉइज की सैलरी हो सकती है। एक तरह से अगर देखा जाए तो टोटली एवरेज पर आधारित कॉन्सेप्ट है, इसमें नंबर को जब टारगेट किया जाएगा। इसके अंतर्गत तीन प्रकार की सेंट्रल टेंडेंसी हमें पढ़नी होती है, जो केंद्रीय प्रवृत्ति की माप होती है, जिसमें हम आपको मीन पढ़ाते हैं, हम आपको मीडियन पढ़ाते हैं। हिंदी में अगर देखिए तो मीन जो होता है माध्य है, मीडियन जो है माध्यिका है, और साथ साथ यह मोड है जिसको हम लोग बहुलक कहते हैं। ये तीन टॉपिक के साथ साथ जब मीडियन पढ़ते हैं तो हम इस समय क्वार्टाइल भी पढ़ते हैं, परसेंटाइल भी पढ़ते हैं जिसको चतुर्थक कहते हैं, दशक कहते हैं। तो इस तरह से हम लोग उनका प्रयोग करते हैं। इनका पूरा कॉम्बिनेशन, इनका पूरा क्लासिफिकेशन आपको पूरी तरह से डिटेल्ड पढ़ना है। और सांख्यिकी जब मैं पढ़ाता हूं तो उसी दौरान मैं इसके साथ ही मैं यहाँ पर डीआई प्रेजेंट करता हूँ, डेटा इंटरप्रिटेशन जिसको कहते हैं, आंकड़ों का आकलन जिसे कहते हैं, आंकड़ों का आकलन जिसे कहते हैं। तो इस आंकड़ों के आकलन के लिए मेरे पास डेटा रिप्रेजेंटेशन या डीआई हम लोग पढ़ते हैं।
डीआई के अंतर्गत आप बार ग्राफ पढ़ते हैं, पाई ग्राफ पढ़ते हैं, पाई चार्ट पढ़ते हैं, हिस्टोग्राम पढ़ते हैं। तो ये सब जो फिगर्स होते हैं जिनमें एक ही फिगर पर चार पांच प्रश्न दिए जाते हैं। जब आपको देखा होगा आपने कहीं आंकड़े इस तरह से दे दिया, ऐसे देखिए आपको इस तरह से आंकड़े दे दिया और इन पर हमें पांच प्रश्न यहाँ पर मेंशन कर दिया। अब इस आंकड़े को सही तरह से हमें रीड करना पड़ता है और इन पांचों प्रश्नों के उत्तर हमें इसी आंकड़े के बिहाफ पर देने होते हैं। कभी आपने देखा होगा इस प्रकार से ग्राफ बना देता है, फिगर देखे होंगे आप लोग, इस आंकड़े का प्रयोग करके हमें इन पांच प्रश्नों का उत्तर देना होगा। इस तरह के प्रश्न आपको स्टैटिस्टिक्स या डीआई में प्रेजेंट होंगे। डीआई हालांकि इन्होंने मेंशन किया, देखिए लिखा है पाई एवं दंड चार्ट, अवगर-, अवर्गीकृत जो आपके पास क्लास, क्लास इंटरवल बेस आंकड़े हैं उन सभी को चित्र के माध्यम से समझना, उनके संबंधित प्रश्नों को सही तरह से ट्रैस करना, ये हमारे पाठ्यक्रम प्रक्रिया का हिस्सा होगा। आगे देखिएगा, ये देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है आज की परीक्षाओं को लेकर के जो संभावना पे डिपेंडेंट है, प्रायिकता। अब प्रायिकता को अगर डिटेल पढ़ना है तो कुछ ऐसी बातें होती है जैसे कि आपको मैं बता दूं, परमुटेशन कॉम्बिनेशन, परमुटेशन कॉम्बिनेशन जिसको हिंदी में आप क्रमचय और संचय कहते हैं, क्रमचय और संचय और संचय। अब सोचिए क्रमचय संचय अगर मैं पढ़ाऊंगा तो क्या बिना फैक्टोरियल के पढ़ा सकता हूं? पॉसिबल ही नहीं है। जिसको आप कहते हैं क्रम गुणित, क्रम गुणित। तो मतलब आप जो है सोचिए एक शब्द लिख देने से, प्रायिकता लिख देने से आप इतने टॉपिक्स अलग से पढ़ते हैं। परमुटेशन कॉम्बिनेशन बगैर उसके प्रॉपर प्रोबेबिलिटी संभव नहीं है और परमुटेशन कॉम्बिनेशन भी बगैर फैक्टोरियल के संभव नहीं है। तो ये सारी जानकारी आपको अलग तरह से यहाँ पर देनी पड़ जाएगी जब हम लोग यहाँ पर इसको डिटेल्ड पढ़ेंगे। इसके आगे हम लोग कंटिन्यू करते हैं। आगे देखिएगा, एक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का पार्ट एक बनकर हमारे सामने, अक्सर परीक्षाओं में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को इग्नोर किया जाता है, लेकिन इसमें साफ-साफ मेंशन किया गया है कि हमें यहाँ पर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, निर्देशांक ज्यामिति जिसको कहते हैं, इनके हिसाब से अगर देखूं, निर्देशांक ज्यामिति इनके हिसाब से अगर देखूं तो इन्होंने बहुत ही छोटे में मेंशन कर दिया। इन्होंने कहा कार्तीय तल बता देना, कार्टेशियन सिस्टम जिसको कहते हैं हम लोग यहाँ पर, बस इतना समझा देना। तो कार्टेशियन सिस्टम को समझना ही केवल थोड़ी होगा, कार्टेशियन सिस्टम कार्तीय तल का उपयोग कराना पूरी तरह से हमारे पाठ्यक्रम का हिस्सा होगा। यहाँ पर आप एक्स और वाई एक्सिस या क्वाड्रेंट का प्रयोग करके किस तरह से किसी बिंदु को प्रेजेंट करेंगे, प्रेजेंट करने के लिए आपको एक्स एक्सिस भी मिल रही है, वाई एक्सिस भी मिल रही है, first second third fourth quadrant भी मिल रहा है, निर्देशांक भी मिल रहा है। इसके साथ साथ जो बिंदु आपने प्रेजेंट करी उनका रिफ्लेक्शन क्या हो सकता है, उनकी इमेज कैसे बनेगी, कहाँ बनेगी, उनसे एक बिंदु से दूसरे बिंदु की दूरी क्या हो सकती है, दूरी को हम मेजर कैसे कर पाएंगे डिस्टेंस फार्मूले से, उस लेंथ को डिवाइड कैसे कर पाएंगे सेक्शन फार्मूले से, उस लेंथ का समीकरण कैसे बन पाएंगे equation of the straight line से। तो अगर देखा जाए सब इससे संबंधित हो जाएगा। जब मेंसुरेशन अगर उसने केवल लिखा है तो मेंसुरेशन दो प्रकार में पढ़ा जाता है, टू डायमेंशनल भी पढ़ा जाता है, थ्री डायमेंशनल भी पढ़ा जाता है। टू डायमेंशनल के अंतर्गत आप परिमाप निकालते हैं, परिमाप निकालते हैं और क्षेत्रफल निकालते हैं। किसका किसका निकालते हैं बताइए? त्रिभुज का निकालते हैं, वृत्त का निकालते हैं, वृत्त का त्रिभुज वृत्त के साथ का। हम लोग इसके साथ साथ हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, आप समझने की कोशिश करना, त्रिभुज का निकालते हैं, वृत्त का निकालते हैं और साथ साथ जो जितने प्रकार के चतुर्भुज हो सकते हैं, जितने प्रकार के पंचभुज हो सकते हैं, जो भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, उन सब का हम लोग यहाँ पर परिमाप और क्षेत्रफल निकालने की कोशिश करेंगे। आप चतुर्भुज जब पढ़ेंगे तो केवल आयत ही नहीं पढ़ेंगे, वर्ग भी पढ़ेंगे, समांतर चतुर्भुज पढ़ेंगे, समलंब चतुर्भुज पढ़ेंगे, इंग्लिश में देखा जाए तो रेक्टेंगल पढ़ेंगे, स्क्वायर पढ़ेंगे, पैरेललोग्राम पढ़ेंगे, रोम्बस पढ़ेंगे, ट्रेपीजियम पढ़ेंगे। समझ रहे मेरी बात को? थ्री डायमेंशनल में जाइए तो आप घनाभ पढ़ेंगे, क्यूबाइड जिसको कहते हैं, घन पढ़ेंगे, क्यूब जिसको कहते हैं, आप जो है सिलेंडर पढ़ेंगे, बेलन जिसको कहते हैं, कोन पढ़ेंगे, शंकु जिसे कहते हैं, स्पीयर पढ़ेंगे, जो गोला जिसको कहते हैं, पिरामिड पढ़ेंगे, प्रिज्म पढ़ेंगे। ये सारे फिगर्स आपके जो है थ्री डायमेंशनल के पार्ट हैं। जब हम थ्री डायमेंशनल पढ़ेंगे तो केवल परिमाप क्षेत्रफल नहीं रहेगा, यहाँ पर उसकी कैपेसिटी अर्थात आयतन भी रहेगा। समझ रहे हैं? तो इस तरह से मेंसुरेशन शब्द लिख करके वो हट गया है, लेकिन हमको पता है कि हमें उसके अंतर्गत क्या क्या पढ़ना है। तो इन सारे फिगर्स की डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मेंसुरेशन के अंतर्गत पढ़ाई जाएगी। घातांक के बारे में मैंने कहा था कि सिंप्लीफिकेशन में उतनी डिटेल्ड मैं इंफॉर्मेशन दे दूंगा जितनी आपको एक्चुअल आवश्यकता होगी। त्रिकोणमिति, अब जब त्रिकोणमिति की बात आई, ट्राइगोनोमेट्री की, तो सोचिए ट्राइगोनोमेट्री त्रिकोणमिति केवल लिख देने से नहीं होगा। इस त्रिकोणमिति की जितनी भी टेक्निकलिटी हो सकती है वो सिंबल्स को लेकर के, कोणों के संबंध को लेकर के, इनकी आइडेंटिटीज को लेकर के, इनके कॉम्प्लीमेंट्री रिलेशंस को लेकर के, साथ साथ इनका उपयोग कहाँ पर, ऊंचाई और दूरी में। तो अगर देखा जाए तो पाठ्यक्रम अपने हिसाब से बहुत ही डिटेल्ड है, इतना आसान नहीं है। जिन्होंने एक दिवसीय परीक्षा की तैयारी करी है केवल और केवल अर्थमेटिक पर फोकस्ड होकर के, उनके बस की बात नहीं होगी, ये मानकर चलिएगा। यहाँ पर आपको हायर स्तर की पढ़ाई को फेस करना है, हायर स्तर की पढ़ाई पर आपको वर्क करना है। इसलिए आप इसको सही तरह से गंभीरता से लेकर चलिए। अगर आपने सोचा हो कि मैंने हवा हवाई में थोड़ी बहुत चीज़ें पढ़ रखी हैं तो वो आपके काम नहीं आएंगे उस स्तर की। इसलिए आपको यहाँ पर नए सिरे से नए तरीके से प्रॉपर वे में प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है और पढ़ना है। ये हमारा प्रोसेस था जो हमें पाठ्यक्रम को लेकर के था, जो मैंने आपको बताया था। जुड़ने के प्रोसेस के लिए मैंने फिर से आपको बता दिया, ये नंबर है WhatsApp, आप इस पर एंट्री करके बैच से जुड़ सकते हैं। ये हमारा प्रोसीजर है। ये हम लोग के कुछ क्वेरीज नंबर है जो आपको ज्वाइन करने के लिए आपके सहायक होंगे। जब भी कोई समस्या संबंधित बैच से होगी आप इन पर संपर्क कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। मैंने जैसे आपको इतनी डिटेल दी और मैंने आपको गणित के पाठ्यक्रम को पूरी तरह से समझाया, मैं अपनी उपयोगिता को सिद्ध कर पाऊं इतना मैं आश्वस्त हूं। मैं जानता हूं कि मैं उस तरह से आपके लिए काम कर सकता हूं। मैं आपकी पढ़ाई लिखाई संबंधित आपके साथ पूरी गतिविधियों में शामिल रह सकता हूं और अगर मैं ऐसा कर सकता हूं तभी हम लोगों ने इस तरह की बैचेस को प्लान किया है। हमारी सारी बैचेस में लगभग लगभग हम लोग को इतने सारे कमेंट्स आते हैं, पर्सनली भी आते हैं और संस्थान के प्रति भी आते हैं, तो हम लोग उनको यही सलाह देते हैं कि आप वेट करिए, हम बिना किसी एनालिसिस के, बिना किसी अवलोकन के हम लोग ऐसे कोई बात नहीं करते हैं। अगर हम लोग कोई बात करते हैं तो उसका कोई ना कोई स्तर होता है, उसकी अपनी ग्रेविटी होती है।
मैं संस्थान की तरफ से, संस्थान के शब्दों का उपयोग करते हुए आपके सामने इस बात का कमिटमेंट करता हूं, इस बात का मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि हम दी गई तमाम सारे कमिटमेंट को पूरा करने की संपूर्ण कोशिश करेंगे। आप हमारे बैच के छात्र होंगे, आप हमारे बैच के स्टूडेंट होंगे, हमें भी आपसे बहुत सारी उम्मीदें होंगी। आप हमसे जब जुड़ेंगे तो हम आपको अपनी रिक्वायरमेंट्स आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। आपसे हम आपकी अपनी गतिविधियों को, अपनी रूपरेखा को फिर से एक बार प्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ आपका कैसा बिहेवियर होगा, किस प्रकार से आप लाइव कक्षाओं को देखेंगे, किस प्रकार से आप रिकॉर्डेड कक्षाओं को देखेंगे, इन सारी गतिविधियों को आपको समझना होगा और सीखना होगा। मैंने सोचा था कि आज मैं कुछ पाठ्यक्रम भी आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, कोई ना कोई टॉपिक भी आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, बट वो स्थिति नहीं बन पाएगी क्योंकि इस टॉपिक या पढ़ने पढ़ाने की गतिविधि को लेकर के फिर से एक क्लास स्टार्ट किया जाएगा। गंभीरता कोर्स की समझने की कोशिश कीजिएगा, अपने साथ हमारे इंटर रिलेशनशिप को समझने की कोशिश कीजिएगा, अपनी उस पूरी स्वीकार्यता के साथ हम हमारे बैच के साथ जुड़ सकते हैं और जुड़ करके एक नया कीर्तिमान हम लोग स्थापित कर सकते हैं। आपके लिए अवसर है, सुनहरा अवसर है। अगर आप योग्य हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, तो आप बिना किसी कोर कसर के बैचेस के साथ या टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाएं। जो भी हम सबसे हो सकेगा हम आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। पढ़ने पढ़ाने की गतिविधियों को लेकर के मैं भी पूरी तरह से आश्वस्त हूं और मुझे पूरा भरोसा कि आप भी आश्वस्त हैं। आप भी फर्स्ट टाइम मुझे नहीं देख रहे हैं। इस संस्थान के पब्लिक प्लेटफॉर्म पर मेरे इतने सारे वीडियोस होंगे जिससे कि आप मेरी क्षमता का अवलोकन कर सकते हैं। मैं यहाँ पर स्पष्ट कर दूं कि मैं किसी भी प्रकार की कोई कोर कसर अपनी तरफ से नहीं छोड़ूंगा। जो भी मेरे से संभव होगा मैं आप सभी को प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। अगला जो मेरा वीडियो आएगा वो टॉपिक्स को लेकर के रहेगा, टॉपिक को लेकर के रहेगा। मैं एक स्तरीय टॉपिक आपकी इस बैचेस में प्रारंभ करूंगा और आप उसकी टेक्निकलिटी को सीखेंगे, समझेंगे और एक पढ़ने पढ़ाने के स्तर को फील कर पाएंगे। इसलिए अगले वीडियो का इंतजार करें जो मैथ विषय को लेकर के रहेगा और वहां से मैं पढ़ाने के पाठ्यक्रम को या पाठ्यक्रम को प्रॉपर वे में यहाँ पर संचालित करने की कोशिश करूंगा। मुझे आशा और भरोसा है, विश्वास है, मेरे द्वारा दी गई सभी जानकारी आपको अच्छी लगी होंगी, समझ में आई होंगी और हम आपसे उस भरोसे को, हम आपके उस भरोसे को कायम कर सके, इस पूरी बात की मैं आपको, आपके प्रति जिम्मेदारी लेता हूँ। पूरी निष्ठा के साथ उस काम को करने की मैं कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में पाठ्यक्रम के साथ, कोर्स के साथ। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।